देश में इन दिनों Loksabha chunav हो रहे हैं और संगम नगरी प्रयागराज की भी दो लोकसभा सीटों फूलपुर और इलाहाबाद संसदीय सीट पर मतदान हो चुका है। मतदान के बाद जगह जगह चौक चौराहों से लेकर हर जगह अब इसी बात की चर्चा है कि जो मतदान हुआ है वो कम हुआ है, तो आखिर इसका फायदा किसे मिलेगा। जहां प्रत्याशी वोटों की गुड़ागणित में जुटे हैं, वहीं चौक चौराहों से लेकर ड्राइंग रूम में जो बुद्धिजीवी हैं, जो पत्रकार हैं, वो भी अब इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि आखिर ये राजनीतिक जो मतदान हुआ है ये ऊंट किस करवट बैठेगा। और इस वक्त हमारे साथ एक पैनल मौजूद है जिसमें वरिष्ठ पत्रकार हैं, समाज सेवी हैं और इसके साथ ही साथ बुद्धिजीवी हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि जो इलाहाबाद संसदीय सीट है, जो काफी प्रतिष्ठित सीट है, सीट है और इस पर दो बार से लगातार बीजेपी का कब्जा रहा है, हालांकि प्रत्याशी बदलते रहे हैं। इस बार इस सीट पर बीजेपी ने नीरज त्रिपाठी को चुनाव मैदान में उतारा था, जो कि पूर्व गवर्नर पंडित केशरीनाथ त्रिपाठी के बेटे हैं। इसके साथ ही साथ कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन की ओर से उज्जवल रमन सिंह को चुनाव मैदान में उतारा है, जो कि कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं समाजवादी पार्टी में। इसके साथ ही साथ उनके पिता दिग्गज समाजवादी नेता हैं, उज्जवल रमन सिंह के पिता कुंवर रेवती रमन सिंह, जो कि 2004 और 2009 में इस सीट से सांसद भी चुने गए थे। हमारे साथ बातचीत के लिए पूरा पैनल है। हम सबसे पहले उन्हीं से समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस सीट पर किसकी जीत तय है या किसका पलड़ा भारी है। सबसे पहले वरिष्ठ पत्रकार मुनेश्वर मिश्र जी हैं। आप तो यमुना पार के ही रहने वाले भी हैं सर, किस नजरिए से देखते हैं इलाहाबाद की सीट पर जो चुनाव हुआ है, करीब बावन फीसदी, इक्यावन दशमलव आठ फीसदी मत पड़े हैं और किसका पलड़ा भारी दिखते हैं, इस पे क्या मुद्दे रहे?
देखिए, इलाहाबाद संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में शहर दक्षिणी है। शहर दक्षिणी अमूमन माना जाता है कि वो बीजेपी की सीट है, क्योंकि पंडित केसरीनाथ त्रिपाठी जी वहाँ से रहे हैं, नंदी जी वहाँ से जीतते रहे हैं। तो लेकिन बड़ी बात यह है कि वहाँ मतदान का प्रतिशत बहुत गिरा है, चालीस परसेंट मतदान हुआ है। अब उस चालीस परसेंट में किसको कितना मिलेगा, उसमें नैनी वाला एरिया भी आता है। करछना हुआ, मेजा हुआ, वहाँ दोनों सीटों पे कठिन संघर्ष है। कोरांव में इस बार पिछले चुनाव के मुकाबले पाँच प्रतिशत वोटिंग ज़्यादा हुई है और बारह में भी पिछले चुनाव के मुकाबले वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है।
मतलब आपका है ग्रामीण जो विधानसभाएं हैं वहां पर वोटिंग ज्यादा हुई है और शहर में कम हुई है, तो इसका क्या इम्पैक्ट मानते हैं, क्या असर पड़ेगा इसका?
अब इसमें देखिए, जो लाभार्थी वाला वर्ग है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। जातिवाद, कोई भी चुनाव बिना जातिवाद के अपने देश में पूरा नहीं होता। भारतीय लोकतंत्र का यही सौभाग्य या दुर्भाग्य जो भी कहिए कि बिना जातिवाद, तो जातिवादी गणित लगानी पड़ेगी उसमें, किस जाति के कितने मत मिले हैं, मतदाता खामोश है। पिछले चुनाव को जब हम देखते हैं तो पिछले चुनाव के मुकाबले इस चुनाव में तमाम जातियां जो पहले बीजेपी के साथ लामबंद हुआ करती थी, इस बार गठबंधन के साथ चली है।
मतलब वोटों का बिखराव मानते हैं आप,
वोटों का बिखराव हुआ है, जो गोलबंदी है वो बदल गई है, गोलबंदी टूटी है।
टूटी है गोलबंदी,
जैसे पासी समाज है,
पलड़ा किसका भारी रहेगा सर?
पलड़ा तो अभी कुछ हम कहने की स्थिति में नहीं है। हम, हमें यही लगता है कि बहुत क्लोज कंटेस्ट है, उसमें कौन निकल जाएगा ये मतगणना में ही पता चलेगा।
ठीक है, सर का ये कहना है कि अभी क्लोज कंटेस्ट है, कौन जीतेगा इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से नहीं बता पा रहे हैं, लड़ाई बड़ी मान रहे हैं। हमारे साथ स्नेह मधु सर भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि इलाहाबाद सीट को लेकर क्या आपको लगता है कि सीट पर क्या असर रहेगा?
देखिए, इलाहाबाद सीट पे केसरीनाथ त्रिपाठी के पुत्र नीरज त्रिपाठी जी खड़े हुए हैं, जो सोशली बहुत एक्टिव नहीं हैं, लेकिन विवादों से रहित भी हैं वो। और दूसरी तरफ उनके विरोध में है ujjwalraman सिंह, जो एक्सपोज पर्सन है, विधायक भी रह चुके हैं, मंत्री भी रह चुके हैं, चुनाव जीत भी चुके हैं, चुनाव हार भी चुके हैं, तो उनके बारे में सब लोग मालूम है। वो इंडी गठबंधन गठबंधन में है, कांग्रेस सपा से कांग्रेस में आ गए, सिर्फ चुनाव के लिए ही आए हैं, फिर उसके बाद यहाँ से हारने के बाद फिर वो कांग्रेस में सपा में चले जाएंगे। तो नीरज के साथ पूरा सपोर्ट सिस्टम है कि तो केसरीनाथ त्रिपाठी के लोग, उनके पिताजी थे, सब लोग उनको जानते भी हैं, और फिर मोदी ब्रांड नेम भी है। और जहाँ तक स्थानीय मुद्दे हैं वो यहाँ वर्क नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे एक राष्ट्रीय मुद्दा वर्क कर रहा है कि हमको सही हाथों में प्रदेश सौंप दिया गया है, सही हाथों में राष्ट्र सौंप दिया गया है, इसको कंटिन्यू करना है। इसलिए बहुत ज़्यादा लोगों में उत्साह नहीं है। ये जो वो मतदान परसेंट कम कहा जाता है, कम नहीं है, स्टेबिलिटी बताता है कि ये स्टेबिलिटी है, स्थिरता दिखाई दे रही है कि इसी सरकार को हमको रिपीट करना है, ये लोगों का मानना है।
स्थिरता दिखाई दे रही।
इसलिए बहुत लोग हमेशा एक्टिव नहीं होते हैं, इसलिए ये कहना उचित नहीं है कि बहुत कम वोट परसेंटेज पड़ा। और जहाँ तक दक्षिण की बात है, अभी मिश्रा जी ने कहा दक्षिण में वोट परसेंटेज कम था, यहाँ तो बीजेपी को श्योर शॉट जीतना है, जीतना है, इसलिए जीतना है क्योंकि ये नंदी जी का इलाका है जहाँ से मिनिस्टर हैं, और वहाँ से अगर बीजेपी का परफॉर्मेंस खत्म हुआ, कम हुआ, तो नंदी जी का भविष्य सब लोग जान सकते हैं।
अच्छा, मतलब नंदी जी के भविष्य को भी खतरा है आप कह रहे हैं।
इसे बिल्कुल, ये बहुत बड़ा पैमाना होता है मोदी सरकार में कि आप परफॉर्मेंस शो करिए, वरना आप आउट हैं। हमें किसी को अवलाइज नहीं करना है, किसी व्यक्ति के लिए नहीं काम करना है, हमें समूह के लिए काम करना है, पूरे समाज के लिए काम करना है। इसलिए हर व्यक्ति लगा हुआ हो, चाहे अंदर से वो खफा हो।
जी,
इसलिए पक्की जीत है नीरज त्रिपाठी जी की, और अच्छे हैं, निर्विवाद विवादित व्यक्ति हैं, और निश्चित रूप से कुछ लोग करना तो सब मोदी जी को है। ये तो वो आपके कार
मतलब मोदी जी के चेहरे पर ही आपका मतलब है चुनाव लड़ा गया है और पलड़ा बीजेपी का भारी है।
बिल्कुल है। मोदी जी ने कहा गाड़ी हमारी है तो ड्राइवर की बात मत करिए कौन किस किस हाइट का है और किस कलर का है, ब्रांड नेम है तो हम आपको गाड़ी दे रहे हैं, तो उसमें साथ में ड्राइवर भी हमारा ही है जो आपको सही जगह पर पहुंचा देगा।
निश्चित तौर पर एक बड़ी बात कही आपने कि ये ब्रांड नेम जो है वो मोदी है और ये जो पूरा चुनाव है इलाहाबाद संसदीय सीट का वो कम से कम मोदी जी के चेहरे पे लड़ा गया है। यही वजह रही है कि 2014 और 2019 में लगातार प्रत्याशी बदले गए, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर बीजेपी की जीत हुई। हमारे साथ आनंद कक्कड़ जी हैं, आप चौक इलाके में रहते हैं सर, और आप राजनीति को बहुत करीब से समझते भी हैं। क्या लगता है आपको कि इलाहाबाद सीट पर जिस तरह से प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतारे गए, नीरज त्रिपाठी के लिए यह भी प्रचार किया गया कि वो अदालत में सिर्फ जाते हैं, सामाजिक जीवन में नहीं है, राजनीतिक जीवन में नहीं है, और उनकी लड़ाई एक मजे हुए राजनेता उज्जवल से हुई, तो किस तरह की लड़ाई देखते हैं आप इस पर?
यही एक ऐसा फैक्टर है जो आम मतदाता को बहुत लुभाता है। जिस तरह हमारी केंद्र में मिनिस्टरों की जो आप देखते हैं पोजीशनिंग, चाहे वो हमारे रेल मंत्री हो चाहे हमारे विदेश मंत्री हो, हमने देखा कि ये जो नए चेहरे हैं, जो बुद्धिजीवी हैं, समझदार हैं और दाग रहित हैं, उन पर मोदी ने जो दांव खेला है और उनकी प्रबुद्धता और उनके दिमाग को देखते हुए उनको नई जिम्मेदारियां दी हैं, ये उसी श्रृंखला की एक और कड़ी है त्रिपाठी जी, नीरज त्रिपाठी। और आप देखिएगा कि लोगों का भरोसा, उनके पास जो उनकी लेगेसी है वो अपनी जगह है, मगर मोदी ने अगर सेलेक्ट किया है नीरज त्रिपाठी को तो पूरा दांव मोदी के ऊपर लगा हुआ है। और प्रदेश ने जो रंग बदला है, उत्तर प्रदेश ने जो अपना रूप दिखाया है अपनी ग्रोथ का, वो फैक्टर बहुत ही दिमागों में चढ़ा हुआ है। और ख़ासतौर से चौक जो मतलब हृदय है देखा जाए इस, इस क्षेत्र का, तो वहां तो आप जानते हैं राम फैक्टर भी बहुत बड़ा फैक्टर है।
अच्छा, चुनाव के बाद क्या तस्वीर उभर कर सामने आ रही, किस बात की चर्चा हो रही इस सीट को लेकर, कौन जीत रहा है?
मोदी जीत रहे, किसी को कुछ नहीं पता है, आधी जनता को कुछ नहीं पता है। जनता को सिर्फ पता लगने का जो स्रोत है वो आप लोगों के चैनल्स हैं। यानी चुनाव इस बार चैनल्स और आपके YouTube पे लड़ा गया है, Social Media पे लड़ा गया है।
मतलब Social Media पर,
कहाँ हमने तो अभी तक नीरज त्रिपाठी को देखा ही नहीं,
तो पड़ना किसका भारी है?
क्योंकि Social Media पर मोदी और बीजेपी अपने अचीवमेंट्स को कम्युनिकेट करने में बहुत सफल हुई है, इसलिए मुझे पढ़ना क्या सुनिश्चित लगता है कि बीजेपी की जीत होगी।
चलिए, आप बीजेपी की जीत की बात कर रहे हैं कि Social Media पर चुनाव लड़ा गया और जिस तरह से बीजेपी ने कैंपेन किया उसका भी फायदा हुआ और पीएम मोदी के चेहरे पर यह पूरा चुनाव लड़ा गया। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हैं डॉक्टर प्रदीप भटनागर जी, जो कि प्रयागराज से लेकर कई राज्यों में रह चुके हैं, कई अखबारों के संपादक रह चुके हैं, राजनीति को बेहद करीब से समझते हैं और इस पूरे चुनाव पर भी उनकी बहुत ही पैनी नजर भी थी। हम उनसे बातचीत करेंगे। सर, आपने पूरे, हमने बात भी की थी आपसे, आपने बड़ी पैनी नजर रखी थी। अब मतदान के बाद क्या कहना है आपका इलाहाबाद सीट को लेकर?
देखिए, इलाहाबाद सीट पे कंटेस्ट तो तगड़ा है। आप एकदम से नहीं कह सकते किसी को कि कोई जीत जाएगा कोई हार जाएगा, लेकिन फिर भी बीजेपी मुझे लगती है कि आगे है और शायद बीजेपी जीत जाए, लेकिन ये जीत का मार्जिन बहुत कम होगा, न्यूनतम होगा।
सर, एक सवाल आपसे है, चूंकि आप बुद्धिजीवी हैं, पत्रकार हैं, मुद्दे यहाँ पर क्या हावी रहे? प्रत्याशी तो बीजेपी ने नया उतार दिया था, और किन मुद्दों पर जो है आपको ये लगता है कि लड़ाई बहुत करीब की होगी और बीजेपी जीत सकती है?
देखिए, मुद्दा तो कोई नहीं था, मुद्दा तो सिर्फ मोदी और मोदी विरोध, यही मुद्दा प्रमुख था। बाकी बेरोजगारी, महंगाई, जाति इस इलाहाबाद कंस्टिट्यूएंसी में कहीं बहुत ज़्यादा प्रमुखता से नहीं उभर पाई है। इवन कि जातीय गोलबंदी जितनी फूलपुर में थी उतनी इलाहाबाद में कहीं नहीं दिखी, लेकिन उसके बावजूद सिर्फ मुद्दा था तो सिर्फ मोदी था या मोदी का विरोध था। तो मुझे लगता है कि इसलिए चूंकि मोदी की ब्रांडिंग बहुत अच्छी है और मोदी को लोग पसंद करते हैं, मोदी के कामों से लोग प्रभावित हैं, मोदी ने इतना ये एक क्षेत्र जरा पिछड़ा हुआ भी है, मेजा और कोरांव स्पेशली, तो उस क्षेत्र में जो लाभार्थियों की संख्या बहुत अच्छी खासी है।
और उनको, उन सारे गरीबों को लगता है कि मोदी बहुत अच्छे हैं और मोदी अगर रहेंगे तो हमारा ये सब कुछ चलता रहेगा, सुविधाएं।
सर, एक सवाल आपसे है कि दोनों प्रत्याशी जो हैं वो अलग-अलग राजनीतिक परिवारों से आते हैं, तो ये भी कहा गया चुनाव प्रचार के दौरान कि दो राजनीतिक परिवारों की ये विरासत की लड़ाई है, तो इसमें किसका पलड़ा आपको भारी नजर आ रहा है?
देखिए, बिल्कुल सही है, विरासत की लड़ाई है और दोनों बड़े राजनेताओं के बेटे हैं जो आमने सामने हैं, तो इसमें कोई बहस नहीं कि विरासत की लड़ाई है। लेकिन दिक्कत यह है कि विरासत की लड़ाई आपकी हो सकती है, जनता के लिए विरासत की लड़ाई नहीं थी। जनता के लिए तो उसको अपना वो चुनना था कि हमें किसको देना है। और जैसा मैंने जैसा अभी कहा कि वहाँ मोदी थे, चुनाव लड़ रहे थे, मोदी के अलावा कौन कैंडिडेट था, कौन था, नहीं था, इसका कोई बहुत महत्व नहीं था। दूसरा, केशरी नाथ त्रिपाठी की छवि खुद नीरज त्रिपाठी के जो पिता हैं बहुत अच्छी है इस क्षेत्र में, बहुत मिलनसार और बहुत वो लोगों को संबंध रखते थे, जमीनी नेता थे। इसलिए नीरज त्रिपाठी भले व्यस्त रहते हों, लेकिन नीरज त्रिपाठी का यही प्लस पॉइंट भी था कि उनके ऊपर कोई दाग नहीं है, उनको कोई जानता नहीं है, इसलिए कोई पार्टी में भी विरोध नहीं हुआ और केशरीनाथ त्रिपाठी के उस पर पूरा का पूरा चुनाव निकल गया बढ़िया ढंग से।
पार्टी में भी कोई विरोध नहीं हुआ। और उज्जवल को लेकर क्या कहेंगे?
उज्जवल, देखिए, उज्जवल और रेवती रमन सिंह जी जिनके पुत्र हैं, ये ये दोनों मंत्री रहे हैं, सब कुछ रहे हैं, सक्रिय राजनीति में हैं, तो जाहिर सी बात है अगर आप फील्ड में सक्रिय होते हैं तो कुछ ना कुछ आपके साथ लग जाता है कि इन्होंने मुझे नमस्कार नहीं किया।
अच्छा, ये, ये कहा जाता है यमुना पार में ब्राह्मण मतदाता निर्णायक भूमिका में है, ब्राह्मणों का रुझान किधर रहा है?
ब्राह्मणों का रुझान शुरू के दौर में तो कुछ वोट टिकट दूसरे को मिल जाए, नीरज त्रिपाठी को मिल जाने के कारण थोड़ा सा शुरू में था, लग रहा था कि तो ब्राह्मण नाराज है, लेकिन आते आते जब अमित शाह, मोदी जी और इन सब की मीटिंगें हुई, सभाएं हुई, तो सारा ब्राह्मण वर्ग, पूरा सवर्ण, ब्राह्मण ही नहीं सवर्ण जो था वो सब बीजेपी के साथ आ गया, माहौल बदल गया, ये सब आ गए।
माहौल बदल गया।
फिर कोरांव, देखिए मुझे लगता है कि तीन विधानसभा क्षेत्रों में नीरज को अच्छे वोट मिले हैं। एक तो आ, मेजा, कोरांव और शहर पश्चिमी, इन तीन विधानसभा क्षेत्रों में, शहर दक्षिणी, शहर दक्षिणी, इन तीन विधानसभा क्षेत्रों में नीरज को बहुत अच्छे वोट मिले हैं।
सर दक्षिणी,
और जो दो बची बारह और करछना, इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी बराबर बराबर दोनों को वोट शायद मिले होंगे, मुझे ऐसा लगता है।
ठीक है। मुनेश्वर जी, आपसे एक सवाल और लेते हैं। बीजेपी ने इलाहाबाद सीट पर मौजूदा सांसद प्रोफेसर रीता बहुगुणा जोशी का टिकट काटा था, वो भी ब्राह्मण हैं, तो क्या इसका कोई नुकसान बीजेपी को हुआ है?
नहीं, रीता जी ने तो ठीक ठाक प्रचार किया है। और जहाँ तक ब्राह्मणों की बात है, इस निर्वाचन क्षेत्र में साढ़े चार लाख से अधिक ब्राह्मण हैं, तो ब्राह्मणों ने बहुत जम के भाजपा को वोट दिया है।
और यहाँ तक कि जो कांग्रेस कैंडिडेट थे उनकी कोशिश ये थी कि ज़्यादातर ब्राह्मणों को हम अपने साथ लामबंद कर लें, और ये था कि अगर इतने प्रतिशत ब्राह्मण कांग्रेस में आ गए तो कांग्रेस का कैंडिडेट जीत जीत जाएगा। ये उसी पे एक पूरे चुनाव के दौरान ये चल रहा था कि कांग्रेस के कैंडिडेट कितनी संख्या में ब्राह्मणों को अपने साथ जोड़ लेंगे।
लेकिन जोड़ने में कामयाब नहीं हुए,
नहीं, उतना नहीं मिला जितना कि वो लेकिन जो कुंवर रेवती रमन सिंह से या उज्जवल जी से पहले से जुड़े थे, जिन ब्राह्मणों के, हाँ हाँ, जिनके संबंध थे, उन्होंने कांग्रेस को वोट जी।
मतलब डेंट मारा है कुल मिलाकर के कांग्रेस को दिया है। और भी लोग हैं और खास तौर पर आधी आबादी हमारे साथ है, हम उनसे बातचीत कर लेते हैं। चित्रांशी जी हैं, उनसे भी बात करेंगे। मैम, आप अपना परिचय दे दें और ये बताएं कि इलाहाबाद सीट को लेकर जो मतदान हुआ है उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, किसका पलड़ा भारी है?
मैं भारती पांडे हूँ। और किसमें आपने?
आ, मतलब इलाहाबाद सीट पर जो मतदान हुआ है, बीजेपी और कांग्रेस के प्रत्याशी आमने सामने थे, किसका पलड़ा भारी है, किन मुद्दों पर यहाँ पर वोटिंग हुई है?
हाँ हाँ। यहाँ पे अब आप ये कह सकते हैं कि पल्ला तो दोनों का ही भारी है, क्योंकि दोनों ही महापुरुषों के बच्चे हैं, तो ये तो कहा जा सकता है कि दोनों का पल्ला भारी है। लेकिन अगर हम आ, हर चीज़ जैसे विकसित के तौर पर या देश की प्रगति के तौर पर मुद्दों को लेकर अगर हम बात करते हैं, तो मुद्दों को लेकर अगर हम बात करते हैं तो उस पर तो बीजेपी ही सर्वोपरि है।
मुद्दों को लेकर, मतलब बीजेपी का पलड़ा भारी लग रहा है।
बीजेपी का पल्ला भारी लग रहा है, क्योंकि बीजेपी ने बहुत से ऐसे काम किए हैं जिसको देखते हुए जनहित में या समाज में या शिक्षकों के लिए सारी चीज़ों के लिए।
महिलाओं ने किसको वोट किया है? महिलाओं का वोट
महिलाएं तो सब बीजेपी ही गई हैं।
बीजेपी किस लिए?
बीजेपी महिलाओं को तो मोदी जी ने वैसे दिल जीत लिया है सबका, राम मंदिर बना के, सुरक्षा करके, जितने भी ये आपके आतंकवादी हैं या जितने भी आपके ये जितने भी ये अतीक हैं, जितने भी मारे गए हैं सारे हमारे, तो जो ये माफिया जो ख़त्म किए, ये तो इन्होंने इतना अच्छा काम किया है कि द बेस्ट.
सुरक्षा, सुरक्षा जी, माफिया जो खत्म किए गए, तो भारती जी तो बहुत खुश हैं कि माफिया मारे गए हैं, महिलाओं की सुरक्षा हुई है और तमाम योजनाओं का लाभ मिला है। तो ये ऐसी वजह हैं जिसकी वजह से महिलाओं ने बीजेपी को वोट किया है। मैम, आपका नाम जानना चाहेंगे और आप ये बताएं इलाहाबाद सीट पर क्या फैक्टर रहे और किसका पलड़ा भारी है यहाँ पर?
मैं कल्पना सहाय, इलाहाबाद क्षेत्र में पूरे उस, आप पूरे देश के चुनाव को देख लीजिए, मोदी फैक्टर और मोदी विरोध फैक्टर, ये दो ही फैक्टर रहे हैं मुख्य रूप से। लेकिन जहाँ तक इलाहाबाद की बात है, यहाँ भी जातीय समीकरण तो आप देखते हैं देश में बहुत फ़ायदा करता है, माने माने रखता है। तो ब्राह्मण बाहुल्य क्षेत्र है जो नीरज त्रिपाठी का है।
हाँ।
और ब्राह्मणों में ये एक बहुत खूबी होती है, ये एकजुट हो जाते हैं। और जहाँ तक उज्जवल रमन सिंह की बात है, उज्जवल रमन सिंह जी का जो आप वो कांग्रेस में भले चले गए हो, लेकिन उन्हें कांग्रेसी भी नहीं मान रहे, जनता भी कांग्रेस का नहीं मान रही।
मतलब पचा नहीं पा रहे पार्टी वाले
नहीं नहीं, उन्हें उस, वो सपा का ही चेहरा दिख रहा है। नाम भले आप दो मिनट के लिए कोई भी नेम प्लेट लगा दीजिए, लेकिन सबको मालूम है ये सपा के हैं। और आपको ये बता दें कि बड़े नेता रहे हैं रेवती रमन जी, लेकिन छवि बहुत बहुत ज़्यादा साफ नहीं रही। नीरज त्रिपाठी की तुलनात्मक दृष्टि से बहुत अच्छी छवि है, उनकी दबंगों वाली छवि रही है, वो दबंगई से राजनीति करते थे, उनके बेटे हैं। तो इस वंश परंपरा के कारण उज्जवल रमन सिंह वैसे तो देखा जाए कि एक राजनीतिक पृष्ठ परिवार से पृष्ठभूमि से हैं, लेकिन नीरज पृष्ठभूमि के साथ साथ ब्राह्मणों का, पढ़े लिखे लोगों का, महिलाओं का, उसके साथ आपको उनके पिताजी का, ये चार चीज़ उनके साथ जुड़ के प्लस हो रही है।
परिवार से।
उनकी जीत लगता है सुनिश्चित है। अब इसको नहीं बताया जा सकता कितने लोग, हाँ।
अंतर से। मैम, आपसे जानना चाहेंगे कि इलाहाबाद सीट जो है वो काफी प्रतिष्ठित सीट है, इस सीट को लेकर क्या लगता है कि किसका पल्ला भारी है और महिलाएं यानी आधी आबादी क्या सोचती है, किसको देखकर मतदान दिया है तो किसका पल्ला भारी है?
देखिए, जनता समझदार है, महिलाएं बहुत जागरूक हुई हैं, महिलाओं ने बढ़ चढ़कर अब की बार हिस्सा भी लिया है मतदान में और घर से निकली हैं, महिलाओं के वोट भी पड़े हैं, तो पड़ना तो बीजेपी का ही भारी है, बीजेपी का ही भारी है।
बीजेपी का पल्ला भारी। चित्रांशी सर हमारे साथ हैं, आप तो राजनीति को बहुत करीब से समझते हैं, जानते हैं, आप मतदान में हिस्सा ले चुके हैं, वोटिंग हो चुकी है, अब बताएं कि इलाहाबाद सीट को लेकर क्या कुछ होने वाला है, किसका पल्ला भारी है, कौन सा मुद्दा हावी रहा?
देखिए, विकास और लाभार्थी चुनाव जो हुआ है, इसी मुख्य मुद्दा जो मतलब मेन विकास के लेकर हुआ है।
विकास को लेकर,
और शहर दक्षिणी में अगर विकास हावी रहा है और सुरक्षा हावी रही, क्योंकि ये व्यापारियों का एक वर्ग है, मुट्ठीगंज एरिया हुआ, चौक हुआ, ये सब शहर दक्षिणी जो है ये पूरा जो है व्यापारियों का, तो इनको सुरक्षा चाहिए, तो जो वर्तमान में इन्हें पूरी सुरक्षा मिली।
शहर दक्षिणी पूरा इलाका मिली।
लेकिन वहीं गांव की तरफ अगर आप चलेंगे, जमुना यमुना के पार चलेंगे, तो वहाँ पर लाभार्थियों की बहुत बड़ी संख्या है। और ये लाभार्थी जिनकी जीविका इसके कारण चल रही है, दो समय भोजन इनके कारण चल रहा है, और साथ ही साथ गांव का विकास उनको दिखाई दे रहा है जो मोदी जी के लिए मोदी जी ने किया है, और यही भाजपा के लिए प्लस पॉइंट है। और इन्हीं के कारण भाजपा को जीतने भाजपा की जीतने की संभावना ज़्यादा है।
धन्यवाद। तो ये पैनल था पूरा हमारे साथ, जिसमें कि वरिष्ठ पत्रकार हैं, समाज सेवी हैं। इनका ये कहना है कि विकास और पीएम मोदी के चेहरे पर इलाहाबाद सीट पर भी मतदान हुआ है। हालांकि दो राजनीतिक परिवारों की लड़ाई जरूर यहां पर दिखाई जा रही थी, लेकिन इसमें चूंकि स्वच्छ छवि के बीजेपी प्रत्याशी नीरज त्रिपाठी हैं तो उनका पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। हालांकि चार जून को जब नतीजे आएंगे तभी इस रात से पर्दा उठेगा कि आखिर किसकी जीत होती है। लेकिन जिस तरह से पैनलिस्ट हमसे हमें बता रहे हैं, माना जा रहा है कि इलाहाबाद संसदीय सीट पर बीजेपी हैट्रिक लगा सकती है। सर्वेश दुबे, News18 प्रयागराज।